अगर आपने भी किसी बैंक खाते में खाता खुलवा रखा है तो आपके लिए हम एक बार फिर से ज़बरदस्त खबर लेकर हाजिर हो चुके हैं। बैंक खाता धारकों को बैंक की तरफ से ज़बरदस्त तोहफा दिया गया है, जिसके अंतर्गत खाता धारकों के बैंक खाते में पूरे सत्तावन हजार रुपये का लाभ मिलने वाला है। हालाँकि सभी व्यक्ति इन फायदों के बारे में नहीं जानते हैं, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। आपने चाहे भारतीय स्टेट बैंक में खाता खुलवा रखा है, पंजाब नेशनल बैंक में, या फिर एचडीएफसी बैंक में, आईसीआईसीआई बैंक में, किसी भी बैंक में आपने खाता खुलवा रखा है तो आप उसी बैंक से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको तमाम जानकारी देने वाले हैं कि किस प्रकार से आपके बैंक खाते में सत्तावन हजार रुपये आने वाले हैं। दोस्तों, अगर आपके पास भी एक बैंक खाता है तो आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा निवेदन है कि कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आपके लिए यह एक ज़बरदस्त मौका हो सकता है। अगर आप दोस्तों लाभ लेना चाहते हैं तो आप इस मौके को हाथ से न जाने दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। बैंक खाताधारकों के लिए एक बार फिर से ज़बरदस्त खुशखबरी जारी हो चुकी है। अगर आपने, जैसे कि हमने शुरुआत में बताया है कि किसी बैंक में आपने खाता खुलवा रखा है तो आप यह लाभ ले सकते हैं। हालाँकि हो सकता है कि आपके बैंक में अलग नियम निर्धारित हो, यानी कि प्रत्येक बैंक में अलग-अलग नियम निर्धारित किए गए हैं और अलग-अलग प्रकार से ही लाभ दिए जाते हैं। दोस्तों, सभी बैंक खातों के जो नियम हैं वे अलग हैं और आपको सभी नियमों का पालन भी करना होगा, तभी आपको लाभ मिल पाएगा। अब यह लाभ किस प्रकार से आप ले सकते हैं, चलिए उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। चाहे आपने किसी भी बैंक में खाता खुलवा रखा है, चाहे वह पंजाब नेशनल बैंक हो, भारतीय स्टेट बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो या फिर अदर किसी भी बैंक में आपने खाता खुलवा रखा है। दोस्तों, यहाँ पर अब ध्यान दीजिएगा किस प्रकार से आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं, उसके बारे में हम आपको यहाँ पर जानकारी दे देते हैं। देखिए, सबसे बड़ी दोस्तों यहाँ पर जो जानकारी है वह आरडी को लेकर आ रही है। आरडी यानी दोस्तों आपका recurring deposit scheme. Recurring deposit scheme एक ऐसी योजना है जिसमें आप हर महीने अपने खाते में पैसा प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि आपको हर महीने आपके बैंक खाते से पैसे काटता रहता है। उदाहरण के तौर पर दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि मान लीजिए यहाँ पर आपने पाँच साल के लिए पाँच हज़ार रुपये प्रति माह आरडी ली हुई है, और इस पर आपको छः पॉइंट सत्तावन, सॉरी, पिछहत्तर, छः पॉइंट पिछहत्तर प्रतिशत का ब्याज भी मिल रहा है। तो इस हिसाब से दोस्तों आपके बैंक खाते में आपको मैच्योरिटी का जो पूरा लाभ मिलने वाला है, जो पैसा मिलने वाला है, वह सत्तावन हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये आपके बैंक खाते में आ पाएंगे। दोस्तों ये आपके एक्स्ट्रा पैसे होंगे जो कि आपके पैसे से अलग होंगे। वह किस प्रकार से, चलिए उसके बारे में भी हम आपको यहाँ पर जानकारी देते हैं। आपको बता दें कि अगर आपने पाँच साल में हर महीने पाँच हज़ार रुपये जमा किए हैं या फिर आप जमा करते हैं तो आपका जो निवेश होगा दोस्तों वह तीन लाख रुपए होगा। ठीक है, पाँच साल तक आपने अपने बैंक खाते में तीन लाख रुपए इकट्ठा कर लिए। अब यहाँ पर जो पैसा आपके द्वारा जमा किया गया है उस वो पैसा और दोस्तों ब्याज का पैसा टोटल मिलकर आपके बैंक खाते में मैच्योरिटी पर तीन लाख तीन लाख सत्तावन हजार छः सौ अट्ठावन रुपये हो जाते हैं। अब दोस्तों इसमें आपका तीन लाख रुपये तो आपका जो आपने जमा किया है वह हो गया, और जो बाकी का ऊपर का पैसा है यानी कि सत्तावन हजार छः सौ अट्ठावन जो रुपये हैं वह बैंक की तरफ से दिए जाएंगे, यानी कि आपके पैसे पर ब्याज जो होगा वह इतना होगा, यानी कि सत्तावन हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये जो आपका होगा, सॉरी अट्ठावन रुपये जो आपका होगा, वह आपका ब्याज का पैसा आपके बैंक खाते में इकट्ठा हो जाएगा, जिसका लाभ आप ले सकते हैं। लेकिन आपको पहले इन्वेस्टमेंट करना होगा, तभी आप दोस्तों यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि चाहे आपका किसी भी बैंक में खाता हो, आप वहीं से ही लाभ प्राप्त कर सकते हैं। हो सकता है दोस्तों कि आपका जो बैंक खाता है वह अलग नियम निर्धारित करता हो, यानी कि आपको कम ब्याज देता हो या फिर अधिक ब्याज देता हो, ऐसा हो सकता है। लेकिन आप किसी भी बैंक से यह लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप भी आरडी करते हैं तो दोस्तों आप भी ज़बरदस्त अपने खाते में लाभ प्राप्त कर सकते हैं। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आप भी लाभ लेना चाहते हैं तो आप आरडी जरूर कराइएगा और लाभ प्राप्त करिएगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों आप अपने बैंक खाते में इन्वेस्टमेंट जरूर करिएगा, तभी आपको लाभ मिल पाएगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।